नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का आज के इस बड़ी खबर में। और बड़ी खबर की शुरुआत हम करेंगे महाराष्ट्र से। महाराष्ट्र में लगातार जो सियासी उठापटक अभी तक देखने को मिलता रहा है, इन सब के बीच एक बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। जी हाँ, राज ठाकरे की पार्टी के एक कैंडिडेट हैं, उन्हें बड़ी जगह दी गई है शिंदे, आ, शिंदे सरकार में। और सीधे तौर पर अगर आज चीज़ों को देखें या चीज़ों को समझने की कोशिश करें तो राज ठाकरे बहुत पहले से ये कह रहे थे कि आने वाले समय में उन्हें जरूर बीजेपी के अंदर बड़ा पद चाहिए। देखिए, राज ठाकरे नाराज भी चल रहे थे क्योंकि राज ठाकरे के कंधे पर बंदूक रखकर चलाने की कोशिश की गई। राज ठाकरे के कंधे पर जिस तरह से आ, काम किया गया तो सीधे तौर पर जाहिर से ये बात निकलकर सामने आ रही थी कि क्या वाकई राज ठाकरे को बड़ा पद महाराष्ट्र में नहीं दिया जाना चाहिए। और तो और सीधे तौर पर जो बात करें तो अब राज ठाकरे यानी कि एमएनएस की बात करें, उनके एक कैंडिडेट को जो बड़ी जगह आज मिली है वो कहीं ना कहीं ये इशारा करता है कि क्या अब महाराष्ट्र में राज ठाकरे का दबदबा बना रहेगा, क्या आने वाले समय में एमएनएस का प्रभुत्व अब महाराष्ट्र में दिखता नजर आएगा। दरअसल सीधे तौर पर अगर बात करें तो कहीं ना कहीं अब उद्धव ठाकरे की नींद उड़ती नजर आ रही है। शिवसेना के अब हड़कंप उड़ते नजर आ रहे हैं क्योंकि शिवसेना में जो खलबली मची हुई है, शिवसेना में आज जो माहौल देखा जा रहा है वो कहीं ना कहीं है कि शायद राज ठाकरे आने वाले समय में पूरे महाराष्ट्र में एक अलग दबदबा बनाते नजर आएंगे। और अगर ऐसा होगा तो समझ लीजिए सबसे बड़ी मुश्किलें अब उद्धव ठाकरे की ही बढ़ेंगी, क्योंकि राज ठाकरे धीरे-धीरे बीजेपी के अंदर सेट हो रहे हैं, धीरे-धीरे बीजेपी में बड़ा पद उन्हें मिल रहा है, बड़ी जिम्मेदारी उनकी, उनको मिलती नजर आ रही है। और उनको ये बड़ी जिम्मेदारी के मिलने का मतलब ही यही है, क्या वाकई अब बीजेपी राज ठाकरे के साथ मिलकर महाराष्ट्र को एक पूरा हिंदुत्व बनाती नजर आएगी और क्या वाकई महाराष्ट्र में आने वाले समय के अंदर राज ठाकरे का ही प्रभुत्व रहेगा। दरअसल बीते काफी समय से महाराष्ट्र में जो सियासी उठापटक था उसमें उद्धव ठाकरे को बहुत बड़ा झटका जो लगा है, उसके बाद ये जरूर माना जा रहा है कि अब अगला नंबर राज ठाकरे का है और वो अब उद्धव की जगह लेंगे। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।